तो दोस्तों, आज साल 2023 की दिसंबर की 31 तारीख है और आने वाले नए साल की आप सभी दोस्तों को हार्दिक शुभकामनाएँ। नए साल में आपके जीवन में फूलों की तरह बाहर आए, आने वाला साल आप हमेशा खिलते और मुस्कुराते रहें। इसी विश के साथ मैं आज का वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। विंटर के मौसम में बहुत से प्लांट Dormancy में चले जाते हैं, लेकिन Dormancy में भी ये प्लांट गार्डन में हरियाली और खूबसूरती को बनाए रखते हैं। तो आज हम पंद्रह ऐसे प्लांट जानेंगे जो विंटर में भी Dormancy के समय अपनी ग्रोथ थोड़ी थोड़ी करते रहते हैं और गार्डन में हरियाली को बनाए रखते हैं। तो आज की लिस्ट का पहला बहुत ही खूबसूरत प्लांट या जीजी प्लांट है। जीजी प्लांट का असली नाम जैमियोकलकस जैमीफोलिया है, लेकिन इसका नाम बहुत लंबा है, इसीलिए इसे शॉर्ट में जीजी प्लांट कहते हैं। प्लांट की बात करें तो यह हवा को एक प्यूरीफाई करने वाला प्लांट है, जो हवा में से हानिकारक गैसों को प्यूरीफाई करता है, इसीलिए इस प्लांट को इंडोर रखते हैं। और यह एक ऐसा प्लांट है जिसे आप लो लाइट में भी ग्रोथ कर सकते हैं, इसीलिए यह एक बेस्ट इंडोर प्यूरीफाई प्लांट है। आप देखिए विंटर में भी इसके लीफ शाइनिंग कर रही हैं और यह खूबसूरत प्लांट अपनी नई ग्रोथ भी कर रहा है। तो आप अगर गार्डन में जीजी प्लांट को रखते हैं तो यह विंटर में भी आपके पास परमानेंट बना रहेगा। जीजी प्लांट एक कॉस्टली प्लांट है, लेकिन इसके साइड से नई नई ग्रोथ होती रहती है, जिसे आप डिवाइड करके एक प्लांट से कई प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से और आसानी से तैयार कर सकते हैं। लिस्ट का दूसरा बहुत ही खूबसूरत प्लांट यहाँ फिलोडेंड्रॉन बर्किन का है। फिलोडेंड्रॉन बर्किन एक ऑर्नामेंटल और बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है। यह एक हार्डी प्लांट होता है। इस प्लांट को आप सेमी शेड में ग्रो करें, इसे एक दो घंटे की धूप मिले तब भी यह बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ करता रहता है। इसकी लीफ में बहुत ही अच्छा वेरिएशन पाया जाता है। जो लीफ ओल्ड और मेच्योर होती है उसमें वेरिएशन आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। यह प्लांट थोड़ा कॉस्टली होता है, इसकी प्राइस लगभग दो सौ तीन सौ रुपये तक होती है। इसे गर्म टेम्परेचर में इसकी ग्रोथ अच्छी होती है, लेकिन विंटर में भी देखिए प्लांट कितना खूबसूरत दिख रहा है। फिलोडेंड्रॉन बर्किन में नई ग्रोथ होती रहती है, जिसमें रूट भी बनती है। आप इसे कट करके नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट गार्डन में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। तो इस प्लांट को आप अपनी लिस्ट में ज़रूर शामिल करें। यह एक परमानेंट प्लांट है और आपके पास हमेशा बना रहेगा। लिस्ट का तीसरा बहुत ही खूबसूरत प्लांट या एलोवेरा का है। एलोवेरा एक मेडिसिनल प्लांट है। आप देखिए इस विंटर में भी इस प्लांट की लीफ कितनी शाइनिंग कर रही है और बहुत सारी ग्रोथ इस प्लांट पर हो गई है। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। एलोवेरा के एक दो नहीं बहुत सारे फ़ायदे हैं। एलोवेरा गर्मियों में तो बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है, लेकिन विंटर में भी अपनी ग्रोथ को बनाए रखता है। इस प्लांट को विंटर में आपको केयरिंग करनी है कि प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें। बहुत ज़रूरत रहने पर ही प्लांट के सॉइल को आप चेक करके वाटर दें। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट अपनी ग्रोथ लगातार करता ही रहता है। और इस प्लांट में आप देखिए बहुत सारे साइड से प्लांट निकलते रहते हैं, जिन्हें आप डिवाइड करके एक प्लांट से कई प्लांट आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो इस खूबसूरत और मेडिसिनल प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर जगह दें। लिस्ट का चौथा बहुत ही सुंदर दो कलर में पत्तियों वाला यह खूबसूरत प्लांट रियो का है। रियो जिसे बोट लिली प्लांट भी कहते हैं, बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट की पत्तियाँ होती है और विंटर में भी देखिए इसकी पत्तियाँ इसी तरह से शाइनिंग कर रही हैं, बस आपको इस पर फ्लावर नहीं मिलेंगे। तो बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट पत्तियों से गार्डन में हरियाली को बनाए रखता है। रियो की पर्पल कलर की पत्तियाँ गार्डन में एक अलग ही लुक देती है। तो बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप बहुत ही आसानी से अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट में भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट के साइड से बहुत सारे प्लांट निकलते रहते हैं जिसमें रूट भी रहती है, जिन्हें आप कट करके नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। यह plant easy to grow plant है, तो इसकी आप cutting बहुत ही आसानी से इस समय भी ग्रो कर सकते हैं। रियो प्लांट पर वाइट कलर के बहुत ही छोटे-छोटे खूबसूरत फ्लावर निकलते हैं। जहां से इसके फ्लावर निकलते हैं उसका शेप बोट के जैसा होता है, इसीलिए इसे बोट लिली प्लांट भी कहते हैं। लिस्ट का पांचवा खूबसूरत प्लांट या पेंडनस का है। पेंडनस आप देखिए स्पाइडर प्लांट जैसा दिखता है, लेकिन इसकी पत्तियां स्पाइडर प्लांट से थोड़ा अलग रहती हैं। पेंडनस एक ऐसा प्लांट है जिसे आप आउटडोर इंडोर दोनों जगह बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। पेंडेनस की भी कई वैरायटी आती है। बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट होता है। एक बार इसे आप गार्डन में शामिल कर लें तो यह आपके पास हमेशा बना रहेगा। यह प्लांट भी लगातार ग्रोथ करता रहता है और इसको भी आप डिवाइड करके एक प्लांट से कई प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। विंटर में प्लांट को ऐसी जगह रखें जहां पर इसे एक दो घंटे की धूप मिल सके और इस पर ओवर वाटरिंग ना करें। सॉइल को चेक कर लें तभी आप इस पर वाटरिंग करें। लिस्ट का छठा खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट या स्पाइडर प्लांट है। स्पाइडर प्लांट की पत्तियां आप देखिए, पेंडनस से इसकी पत्तियां डिफरेंट लगती हैं और बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट एयर को प्यूरिफाई करने वाला प्लांट है और यह एक best indoor plant है। इसे आप हैंगिंग बास्केट में या छोटे बड़े किसी भी पॉट में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट की खूबसूरती देखिए, अभी भी यह प्लांट विंटर में नई ग्रोथ किए हुए है और बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। स्पाइडर प्लांट में इसके रनर निकलते हैं, अब बेबी प्लांट जिसे हम कहते हैं, और एक साथ इसमें कई बेबी प्लांट लगते हैं जिन्हें आप डिवाइड करके नए प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए अभी छोटा सा बेबी प्लांट निकला हुआ है, कुछ ही दिन में इसमें ग्रोथ होगी और इससे आप डिवाइड करके एक से कई प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। लिस्ट का सातवां एक सजावटी पौधा या फाइकस का है।
फाइकस प्लांट भी हवा को शुद्ध करने वाला एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। घर के अंदर भी आप कम मेंटेनेंस में आपके गार्डन में बना रहेगा। पत्तियाँ इसकी चमकती हुई होती हैं। इसकी बोनसाई टोपियारी आसानी से बना सकते हैं। इस प्लांट को आप चाहे डायरेक्ट सनलाइट में रखें या फिर इंडोर रखें, दोनों तरह से आसानी से और अच्छी तरह से ग्रोथ करता रहता है। बहुत ही कम मेंटेनेंस वाला यह प्लांट होता है और इसकी cutting भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। फाइकस की cutting को आप इस समय भी आप ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट पर रूटिंग भी बहुत जल्दी आ जाती है। आप देखिए इसमें पत्तियाँ दो कलर की आपको दिख रही हैं। जो ओल्ड पत्तियाँ हैं वो ब्लैक डार्क ग्रीन कलर में हैं और जो न्यू पत्तियाँ हैं वो लाइट ग्रीन कलर में हैं। तो बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट गार्डन में हरियाली को बना कर रखता है। विंटर में ग्रोथ तो धीमे हो गई है, लेकिन पत्तियाँ देखिए इसकी अभी भी समर की तरह से चमकती हुई और खूबसूरत दिखाई दे रही हैं। आठवां खूबसूरत प्लांट यह अरेका पाम का है। अरेका पाम एक बेस्ट इंडोर प्लांट है और इस प्लांट की बहुत अच्छी बात है कि यह प्लांट जहाँ पर भी रहता है वहाँ का ऑक्सीजन लेवल बढ़ा देता है। अरेका पाम साइड से नई नई ग्रोथ अपनी करता रहता है, जिसे आप डिवाइड करके एक प्लांट से कई प्लांट तैयार कर सकते हैं। यह प्लांट बहुत ही स्लो ग्रोइंग प्लांट है, लेकिन आप देखिए विंटर में भी इसकी पत्तियाँ चमक रही हैं और यह खूबसूरत प्लांट गार्डन में बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। यह प्लांट जब बुशी रहता है तभी देखने में बहुत खूबसूरत दिखता है। इस प्लांट को आप जिस पॉट में लगाएँ उसमें एक साथ इसके कई प्लांट ग्रोथ करें तभी यह खूबसूरत दिखेगा। विंटर में प्लांट को ओवर वाटरिंग ना करें और इसे इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें। बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह धीरे धीरे अपनी ग्रोथ करता रहता है। इसकी भी आपको नर्सरी पर दो वैरायटी मिल जाएगी, एक डॉर्फ और एक नॉर्मल वैरायटी। का नवा खूबसूरत प्लांट या कोलियस का है। कोलियस तो समर का एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, लेकिन विंटर में भी देखिए यह प्लांट अपनी नई नई ग्रोथ कर रहा है, लेकिन प्लांट पर फ्लावर बन रहे हैं। आपको उन्हीं फ्लावर को कट कर देना है और प्लांट पर ओवर वाटरिंग नहीं होने देनी है, तभी यह प्लांट आपके पास परमानेंट बना रहेगा। और इस विंटर में आप इस प्लांट की cutting को भी ग्रो कर सकते हैं। तो इसकी cutting आप इस समय ग्रो कर लें, जिससे यह प्लांट परमानेंट आपके पास बना रहे। इस प्लांट पर देखिए बहुत सारे इस तरह से फ्लावर आ रहे हैं, तो इन्हीं फ्लावर को आपको पिंच करके इस प्लांट से हटा देना है, तभी यह प्लांट आपके गार्डन में लगातार नई ग्रोथ करता रहेगा। कोलियस की एक दो नहीं बहुत सारी कलर वैरायटी आपको नर्सरी पर मिल जाएगी और बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट प्राइस में भी तीस चालीस रुपये में नर्सरी पर मिल जाता है। तो इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। दसवां खूबसूरत प्लांट या डेविल बैकबोन का है। डेविल बैकबोन एक हार्डी प्लांट है। इसकी पत्तियाँ देखिए आप, इसकी पत्तियाँ अभी भी विंटर में बहुत ही खूबसूरत दिख रही हैं और यह प्लांट नई नई अपनी ग्रोथ किए हुए है। इस प्लांट को भी आप cutting से बहुत ही आसानी से इस समय ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट पर विंटर में ओवर वाटरिंग ना होने दें और बिना किसी केयरिंग के यह प्लांट अपनी ग्रोथ करता रहता है।
नए गार्डनर के लिए यह एक बेस्ट प्लांट है जिसे आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें। इसकी दो प्रकार की वैरायटी आपको नर्सरी पर मिल जाएगी, एक वेरीगेटेड लीफ और एक ग्रीन लीफ वैरायटी इसकी आपको नर्सरी पर मिल जाएगी। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। की लिस्ट का ग्यारहवां और बहुत ही खूबसूरत प्लांट या पर्पल हर्ट का है। पर्पल कलर की इसकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं। यह प्लांट पिंक कलर का फ्लावरिंग देता है और इस प्लांट के फ्लावर बहुत ही छोटे-छोटे रहते हैं। इस प्लांट की cutting आप इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी cutting तो इस समय बहुत ही अच्छी तरह से चल जाती है। यह एक खूबसूरत प्लांट होता है और इस प्लांट को आप इस समय ग्रो कर लें जिससे आपके गार्डन में परमानेंट बना रहे। विंटर में प्लांट पर फ्लावरिंग कम हो जाती है या फिर बहुत ही अधिक ठंडी पड़ने पर प्लांट पर फ्लावर आना बंद हो जाते हैं, लेकिन इसकी पत्तियाँ इसी तरह से बहुत ही खूबसूरत दिखती रहती हैं। नई पत्तियाँ डार्क पर्पल कलर की रहती हैं, तो देखने में यह प्लांट बहुत ही खूबसूरत दिखता है। ये देखिए, ये प्लांट अभी भी बड लिए हुए है और इस पर फ्लावर भी अभी आ जा रहे हैं। तो बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। लिस्ट का बारहवां खूबसूरत प्लांट या मनी प्लांट का है। मनी प्लांट विंटर में Dormancy में जाने लगता है, लेकिन आप देखिए इसकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं। आप इस पर शावरिंग करते रहें, टाइम टू टाइम वाटरिंग करते रहें, सॉइल को चेक करके वाटर दें, ओवर वाटरिंग ना करें, तो यह प्लांट गार्डन में हरियाली को बनाए रखेगा। इसकी लीफ जो ड्राई हो रही हो उसे आप कट करके हटाते रहें प्लांट से, और यह प्लांट की cutting भी बहुत आसानी से लग जाती है। इसमें एरियल रूट पाई जाती है, तो इसे आप कट करके सॉइल में दबा दें तो प्लांट अपनी ग्रोथ नहीं करना शुरू कर देता है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट नर्सरी पर बहुत ही कम दामों में आपको मिल जाएगा। मनी प्लांट की बहुत सारी वैरायटी भी आती है। मनी प्लांट एक बेस्ट एयर प्यूरीफाई प्लांट का भी काम करता है और इस प्लांट को आप इंडोर ग्रोथ कर सकते हैं। इंडोर यह प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो करता है। डायरेक्ट सनलाइट में इसकी पत्तियां जलने लगती हैं। Dormancy में जाने वाली लिस्ट का तेरहवां खूबसूरत प्लांट या एंजॉय पोथास का है। एंजॉय पोथास भी मनी प्लांट की तरह ही ग्रो करने वाला एक खूबसूरत प्लांट है, लेकिन इसकी पत्तियां देखिए मनी प्लांट से थोड़ा डिफरेंट होती हैं और इस प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट में भी बहुत अच्छी तरह से इस तरह से तैयार कर सकते हैं। इस प्लांट में भी मनी प्लांट की तरह एरियल रूट पाई जाती है, जिसे आप कट करके नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो यह प्लांट भी विंटर में इसी तरह से गार्डन में बना रहेगा। लिस्ट का चौदहवां खूबसूरत प्लांट या सफलेरा का है। सफलेरा जिसे अम्ब्रेला ट्री प्लांट कहते हैं। देखिए इस विंटर में भी इसकी पत्तियां कितनी खूबसूरत दिख रही हैं। इस प्लांट को आप इस समय cutting से भी ग्रो कर सकते हैं। सफलेरा एक इंडोर प्लांट है, इसे आप ऐसी जगह रखें जहां पर ब्राइट लाइट आती हो। विंटर में इस प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें, सॉइल को चेक करके ही वाटरिंग करें। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट गार्डन में बहुत ही हरियाली को बनाए रखता है। इस प्लांट की आपको नर्सरी पर दो वैरायटी मिल जाएगी, एक वेरीगेटेड लीफ होती है और एक ग्रीन वैरायटी। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल कर लें। आज की लिस्ट का अंतिम और पंद्रहवां खूबसूरत प्लांट या स्नेक प्लांट है।
स्नैक प्लांट एक इंडोर प्लांट होता है और यह प्लांट हवा को प्यूरिफाई करता है। स्नैक प्लांट को आप बहुत ही आसानी से cutting से या फिर डिवाइड करके ग्रो कर सकते हैं। स्नैक प्लांट में साइड से नई नई ग्रोथ होती रहती है, जिन्हें आप डिवाइड करके नए प्लांट बना सकते हैं। आप देखिए, इसकी भी कई वैरायटी आपको नर्सरी पर मिल जाएगी। ये एक वैरायटी है जिसमें साइड में येलो कलर दिख रहे हैं। जब हम इन्हें cutting से ग्रो करते हैं तो ये येलो कलर नई ग्रोथ में नहीं रहते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत एयर प्यूरीफाई प्लांट को आप cutting से या फिर डिवाइड करके आसानी से ग्रो कर सकते हैं। विंटर में भी यह प्लांट देखिए इसी तरह से गार्डन में बना रहेगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।